हरे कृष्णा, राधे राधे। मैं Kavita Totla, lecturer in Hindi, government of Rajasthan. अभी जो पेपर हो चुका है हिंदी का, उसी पे हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। जितने कमेंट्स मुझे मिले हैं आप सभी के, चाहे टेलीग्राम पे हो चाहे यूट्यूब पे हो, तो वही सारे हम डिस्कस करने वाले हैं। आगे की जो हमारी दिशा है, कौन सी दिशा होनी चाहिए, अब हमें आगे क्या करना है, कैसे करना है, ये सारी बात इस वीडियो के माध्यम से मैं आपसे करूंगी। तो पूरे वीडियो को ध्यान से अंत तक ज़रूर सुने। सबसे पहली बात तो ये कि पेपर कैसा हुआ आपका, आधा तो मुझे पता चल ही चुका है, जितने मुझसे जुड़े हैं ग्रुप में वहाँ से मुझे पता चल गया। लेकिन फिर भी यदि पहली बार आप मुझे सुन रहे हैं और हिंदी से हैं तो ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में कि आपका पेपर कैसा गया, फर्स्ट पेपर कैसा रहा और आपका सेकंड कैसा रहा। दूसरा पॉइंट ये निकल के आता है कि आप सबको अब ये जानने की इच्छा है कि मैम सेफ स्कोर क्या रहेगा पेपर का, कितने पे सिलेक्शन हो जाएगा, फर्स्ट में इतने बन रहे हैं, सेकंड में इतने बन रहे हैं, तो हम क्या करें। तो देखिए, अभी सेफ स्कोर के बारे में मैं नहीं कहूँगी, क्योंकि ये प्रिडिक्ट करना जो है वो मुझे नहीं लगता कि उचित है। क्योंकि जब आरपीएससी की फाइनल आंसर की आएगी और उसके बाद जब फाइनल स्कोर बनेगा तो कितनी ही चीज़ें चेंज हो जाया करती है। जितने हम दिमाग लगाते हैं ना कि इतना रह सकता है, उतना रह सकता है, लेकिन जो उनके आंसर की होती है, जो उनका स्कोर होता है, जो प्रिडिक्शन उस वक्त होता है, वो हमारे लगाए गए कयासों से बिल्कुल ही अलग होता है। तो हम नहीं कह सकते कि सेफ स्कोर क्या रहेगा। आपका स्कोर क्या रहा, कितना रहा, वो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, क्योंकि एक जो अभ्यर्थी है ना वही बता सकता है कि मेरिट क्या रहेगी। क्योंकि जिसने पेपर दिया है और जिसका जितना स्कोर रहा है, वो सभी अपना अपना स्कोर जब बताते जाएंगे तो अपने आप पता चलता जाएगा कि हाँ, मेरिट यह रह सकती है अनुमानित। हम तो घर बैठे हैं, हमने तो एग्ज़ाम दिया नहीं, तो हमें कैसे पता चलेगा कि सेफ स्कोर क्या रहेगा। जो आप लोग पेपर दे के आए हैं, आप लोग अपना स्कोर बताएंगे, वो भी ईमानदारी से, है ना, बिल्कुल फैक्ट, तभी पता चल पाएगा कि स्कोर क्या है। एग्जाम हॉल में पेपर देते हैं, फिर वहां से निकलते हैं, हमें सारी चीज़ें बहुत अच्छी अच्छी लगती है। अभी हिंदी का पेपर जो आया है ना, वो टफ पेपर नहीं है बिल्कुल भी। पिछले साल की हिंदी के पेपर में और इस साल की हिंदी के पेपर में दिन और रात का डिफरेंस है। बहुत ही सामान्य स्तर का पेपर रहा है। और एग्जाम हॉल में अगर आप 40 से 50 प्रश्न आपको आ गए ना, आपको पेपर बहुत इजी लगा है, बहुत ज़्यादा इजी लगा है। होता भी यही है, जब हम परीक्षा से बाहर निकलते हैं हमें बहुत इजी लगता है, घर तक आते हैं, आते आते थोड़ा सा दिमाग में चीज़ें आती है, आंसर की चेक करने के बाद माइनस मार्किंग में जाते हैं, फिर और पता चलता है, फिर दो या तीन दिन के बाद फिर और चेक करते हैं, और घटता जाता है। फिर ऐसे चेक करते करते जब एग्ज़ाम हॉल से बाहर निकले उस वक्त की स्थिति में और एग्ज़ाम देने के बाद घर आकर दस दिन दस दिन के बाद की जो स्थिति है ना, उसमें दिन और रात का डिफरेंस हो जाता है। तो पेपर का प्रिडिक्शन हम नहीं कर सकते। अब आप अपने जितने भी मार्क्स आए हैं ना, वो ईमानदारी से आप कमेंट सेक्शन में लिखेंगे, क्योंकि मुझे पता है कि आप सबने यूट्यूब से अपनी आंसर कीज मिला ली होगी। मैंने इसीलिए कोई आंसर की नहीं निकाली। मुझे पता है कि बहुत सारे चैनल्स ऐसे हैं जो आंसर की निकाल चुके हैं और आप वहाँ से चेक कर भी चुके हैं। मुझे तो बस इतना जानना है हिंदी विद्यार्थियों से कि अपने ईमानदारी से जितने नंबर बने हैं ना, वो मेरे इस यूट्यूब के इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, फ़र्स्ट पेपर के, सेकंड पेपर के। यदि आप वास्तव में जानना चाहते हैं कि कट ऑफ़ क्या रहेगी तो ये आप ही बता सकते हैं। हर विद्यार्थी ईमानदारी से अपना स्कोर बताएगा, तभी कट ऑफ़ का आइडिया लगाया जा सकता है। बाकी कहने में तो मैं भी कह दूँ, तीन सौ दस, तीन सौ पाँच, है ना, तीन सौ पचास, तीन सौ पैंतालीस, कुछ भी कह सकती हूँ, लेकिन अभ्यर्थी खुद ही बताएँगे कि वो कितना करके आए हैं, तभी मेरिट निकलती है। घर पे बैठ के यूट्यूब चैनल पे कोई टीचर बता दे, क्योंकि टीचर ने एग्ज़ाम नहीं दिया है, वो कभी मेरिट नहीं बता सकता। वो भी उन स्टूडेंट से बात करके उनके आधार पर ही मेरिट निकालेगा। घर से कोई किताब नहीं बनती मेरिट की। ये तो हुई आपके कट ऑफ़ की बात, जो कि एक जनरल सा सवाल है सभी का। दूसरी बात मैंने वो भी कर ली कि पेपर का लेवल बिल्कुल लो लेवल, लो भी नहीं कह सकते, सामान्य लेवल है ना, यानी टफ नहीं था पेपर। अब एक चीज यहाँ ये निकल के आती है, आपको पता है सभी को अच्छे से कि पेपर का कोई एक लेवल नहीं था, इजी गोइंग, आराम से हर प्रश्न हर विद्यार्थी कर सकता था, जिसने बहुत अच्छी तैयारी की है या जिसने दो तीन महीने भी पढ़े होंगे तो पेपर कर सके होंगे। अब बात यह है कि जितना पेपर सरल दिखाई दिया है उतने ही कॉम्प्लिकेशंस ज्यादा है। इसलिए आप अगर ये सोच रहे हैं कि 400 नंबर वाले का सिलेक्शन होगा, 350 वाले का होगा, तो आप गलत सोच रहे हैं। इतना भी नहीं है, क्योंकि जितना पेपर इजी होता है ना, कंफ्यूजन उतना ही ज्यादा होता है और वह उतना ही प्रोसेस में टफ में जाता है, क्योंकि जितना इजी है वो उतना इजी होता नहीं, वो दिखता है हलवे की तरह दिख जरूर रहा है, इजी है, लेकिन वो इतना इजी होता नहीं है। माइनस मार्किंग में जाने के चांसेस उस पेपर में ज्यादा होते हैं जो पेपर इजी होता है। धीरे धीरे जब आप खुद चेक करेंगे ना, आपको पता चल जाएगा कि मैम आप सही कह रहे हो, हमें वहां तो लग रहा था हम 142 करके आ गए, 145 करके आ गए।
135 करके आ गए। पर आप ये देखेंगे घर आके 20 20 25 25 प्रश्न आपके माइनस मार्किंग में चले गए। और वो भी उनमें से ऐसे प्रश्न जो कि आपको बहुत अच्छे से आते थे। जैसे कि मैंने पूरा प्रश्न पत्र बहुत अच्छे से पढ़ा, उसमें एक प्रश्न आया है काव्य शास्त्र का, जिसमें मुझे वहाँ उसको पढ़ते ही मुझे थोड़ी सी हँसी भी आई और थोड़ा सा ये लगा कि जिसने बहुत अच्छे से पढ़ा होगा ना, उसी ने किया होगा। जैसा मैं हमेशा कहती हूँ, पूरे प्रश्न को पढ़ो, चारों विकल्प को पढ़ो। वाक्यम रसात्मकम काव्यम, विश्वनाथ का ये एक प्रश्न आया है जिसमें लास्ट की लाइन है, अदोषो शब्दार्थो सहितो, है ना? अब क्या होता है कि अगर जिसने बहुत ध्यान से पढ़ा है तो अदोषो नहीं है, तदोषो तदोषो शब्दार्थो, ये वाला है। तो ये अदोषो और तदोषो, वही लाइन गलत हो जाती है मम्मट की, ठीक है ना? क्योंकि शब्दार्थो सहितो काव्यम, ये तो वैसे भी भामह का है। मतलब इन्होंने बहुत सिली सिली सी एक मिस्टेक्स रखी है कि जिसको वही अभ्यर्थी पकड़ पाएगा जिसने बहुत डीप स्टडी की है, जिसने बहुत ढंग से किया और जिसने डीप स्टडी तो की लेकिन उस प्रश्न पत्र को बहुत ध्यान से पढ़ा। तो पूरा पेपर मैंने अच्छे से देखा है, व्याकरण बहुत अच्छी है, आपके जितना भी हिंदी साहित्य का इतिहास है वो बहुत अच्छा है, सारे ही प्रश्न बहुत अच्छे थे, जिसने अच्छे से भले कितनी भी तैयारी की हो, पर मैं फिर भी कहूंगी, सभी कह रहे हैं कि जिन्होंने बहुत मेहनत की है उनके लिए तो ये पेपर किसी काम का नहीं है, है ना। दसवीं क्लास का बच्चा कर लेगा, बारहवीं क्लास का बच्चा कर लेगा, परिश्रम करने वाले और नहीं करने वाले बराबर हो गए। पर मैं ये मानती हूँ कहीं हद तक आपकी बात सही होगी, लेकिन फिर भी मैं ये कहती हूँ कि परीक्षा कक्ष में जिसने बहुत ध्यान से और ढंग से प्रश्नों को पढ़ के और विकल्प को पढ़ के आंसर दिया होगा ना, वही इस पेपर में जीतेगा। जितना सरल है उतनी ही माइनस मार्किंग इसमें बहुत ज्यादा जाएगी, क्योंकि उतने ही गलतियों के चांसेस भी बढ़ जाते हैं, है ना। अब एक चीज ये, एक चीज जो मुझे यूट्यूब के कमेंट बॉक्स से लगी है, तो मैं बिहारी जी का बहुत बहुत कोटि कोटि धन्यवाद करूंगी कि मुझे बहुत सारे ऐसे कमेंट्स मिले कि मैम आपके नोट से एक भी प्रश्न बाहर नहीं गया। और मैंने जिस दिन से पढ़ाना आपको चालू किया है यूट्यूब पे, मैंने आपसे यही बात कही थी कि यदि आप मुझे पूरा फॉलो करते हैं और यदि आप मेरे द्वारा आपको दिए गए इन नोट्स की एक एक लाइन आप रट लेते हैं तो आपको कुछ भी और पढ़ने की ज़रूरत नहीं रहेगी, ना तो किसी एप्लीकेशन से कोर्स खरीदने की, ना आपको मार्केट से कोई बुक लाने की, ना कहीं और आपको जाने की। यदि आपने मेरी कही गई बात को फॉलो किया तो आप बहुत इजी वे में हिंदी साहित्य के इतिहास को लेकर, काव्यशास्त्र को लेकर और जो भी आपका पार्ट है वो कर जाएंगे। वैसा ही हुआ है।
कि जिसने भी, मैं इतना तो विश्वास से कह सकती हूँ कि जिस स्टूडेंट ने मुझे पूरा फॉलो किया होगा और मेरे उन नोट्स को पूरी तन्मयता से पढ़ा होगा और ध्यान मगन होके तो वो बहुत अच्छी स्कोर पे होगा हिंदी जैसे विषय को लेके। और आप ही के जो मुझे कमेंट मिले हैं ना एक एक कमेंट इतना प्यारा था जिसमें मुझे कुछ लोगों के नाम याद है, जिसमें बादल जी चारण बाड़मेर से, मोनिका शर्मा, प्रिंसेस गुनगुन, अन्नू कुमावत और भी मुझे नाम याद नहीं आ रहे हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने लिखा कि मैम एग्ज़ाम हॉल में जब हम पेपर कर रहे थे तो आपके नोट्स की एक एक लाइन हमारी आँखों के आगे ऐसे आ रही थी और हमें ऐसा लग रहा था कि जैसे आप ही के नोट्स को लेकर और ये पेपर पूरा बनाया गया हो कि मैम हमारा हिंदी का पेपर बहुत शानदार गया, हमें हिंदी के लिए कुछ और कहीं झांकने की ज़रूरत भी ना पड़ी। तो मैं बहुत बहुत आभारी हूँ बिहारी जी की सबसे पहले तो जय गोविंदा। दूसरा आपकी कि आपने इतनी शिद्दत से पढ़ाई की, इतना ध्यान से मुझे सुना और आपने भगवान पे विश्वास किया, मुझ पे भरोसा किया। देखिए, मेरा कोई रोल नहीं है इसमें, जो आप मुझे धन्यवाद देते हैं ना तो इसमें रोल सिर्फ़ दो जनों का ही है। एक तो आपका स्वयं का कि आपने इतनी मेहनत करी है और दूसरा उस ऊपर वाले का जिसने एक माध्यम बनाया मुझे और आप तक मैं इनको पहुँचा सकी। तो सबसे बड़ी, सबसे बड़ा जो धन्यवाद के पात्र है ना, वो तो आप स्वयं है। यदि आप मेहनत ना करते और आप अगर उन्हें इतनी शिद्दत से ना पढ़ते तो फिर मेरा ये प्रयास भी निरर्थक ही जाता। लेकिन सबसे बड़ा बेनिफिट ये कि आपने मुझ पर भरोसा किया और नोट्स पर भरोसा किया, ठाकुर पर भरोसा किया और अपने आप पर आपने भरोसा किया। सबसे बड़ी बात कि आपने खुद पर भरोसा किया है। जो व्यक्ति अपने गुरु पर, अपने ईश्वर पर, अपने पढ़े हुए मैटर पर और खुद पर, इन चार चीज़ों पर भरोसा करता है ना, उसे दुनिया की कोई ताकत सफल होने से नहीं रोक सकती। हर वीडियो में मैं हमेशा कहती हूँ, आप कहीं से भी पढ़ रहे हो, चाहे आप मुझसे पढ़ो, आप किसी एप्लीकेशंस के कोर्स से पढ़ो, आप कहीं और से पढ़ो, आपको पढ़ाने वाले गुरु पर, उसके दिए गए मैटर पर, ऊपर वाले पर और खुद पर, इन चार चीज़ों पर अगर आपका विश्वास है तो फिर दुनिया की हर जंग आप जीत जाएँगे। कविता जी शेरोन करके एक स्टूडेंट है मेरी, उनका स्कोर काफ़ी अच्छा रहा है, उन्होंने मुझे भेजा है और मैं बहुत खुश हूँ कि वो मुझसे शुरू से जुड़ी है। ऐसे ही आ, कुछ स्टूडेंट और है, मुझे नाम नहीं याद है, लेकिन मुझे अभी नाम याद नहीं आ रहे, पर बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जिन्होंने इसको नोट्स को पढ़ के पेपर दिया और काफ़ी हद तक वो संतुष्ट है। मेरा एक ही आपसे कहना है आप लोग जुड़ चुके, आपने इन नोट्स का फ़ायदा उठाया, इनको देखा। जो ऐसे व्यक्ति हैं बड़ी बड़ी कोचिंग की फ़ीस नहीं भर सकते, ऐसी महिलाएँ हैं जो बाहर जाके नहीं पढ़ सकती, उनके ऊपर बहुत जिम्मेदारियाँ हैं। ऐसे किसानों के बेटे हैं जो खेतों में पाणत करते हुए मिलेंगे, आपको पिलाई करते हुए मिलेंगे, लेकिन वो जाके वो खेत में ही बैठे बैठे पढ़ते हैं। प्लीज़ आप मेरे इन नोट्स को उन तक पहुंचाएँ, मेरे वीडियो को उन तक पहुंचाएँ, ताकि सभी का भला हो सके। अब एक चीज़ और, ये तो नोट्स की बात हुई, कट ऑफ़ की बात हुई, है ना, पेपर की बात हुई। एक चीज़ और है कि आप अब जो आपके नंबर आ रहे हैं ना, उनसे बहुत परेशान हैं। मैंने लाइव आके भी आपको बहुत सारे बातें बताई हैं, बहुत सारा उसमें मैं बता चुकी हूँ। मेरे दो वीडियो लाइव हो चुके हैं, उन दोनों में मैंने आपको सब कुछ बता दिया, लेकिन फिर भी कुछ कमेंट्स मुझे और मिले, जिसमें विशेष second grade के लिए मुझ पर आ, बोला गया है कि मैम प्लीज़ second grade का आप कुछ कीजिए। second grade की तैयारी पूरी इस चैनल के माध्यम से आपको करवा करवाई जाएगी। कुछ तो मैं करवा चुकी हूँ, कुछ और बाकी है। किन किन टॉपिक पर आपको फोकस करना है second grade में, वो भी मैं आपको बताऊँगी। फ़र्स्ट पेपर जो second grade का जीके का है, वहाँ आपको कहाँ जोड़ देना है। second grade में हिंदी में जो पेपर है वहाँ आपको कहाँ जोड़ लगाना है, ये भी मैं आपको बताऊँगी। और first Grade के जो विद्यार्थी अभी जो पेपर दे के आए हैं, उनका मनोबल काफी गिरा हुआ है। मैं आपको सिर्फ एक ही बात कहूंगी, लाइव आई थी तब भी मैंने कहा था, आज अभी मैं दोबारा यही कहूंगी, हताश और निराश होने जितना समय भी आपके पास नहीं है। अगली वैकेंसी आपका इंतजार कर रही है, पलकें बिछाए बैठी है। नवंबर में फिर से first Grade है, तो first Grade वालों आपको तो सोने का भी वक्त नहीं है। अपना पेपर उठाओ, फर्स्ट और सेकंड, उन दोनों पेपर को बैठ के, चाहे दो दिन लगे एक दिन लगे, पूरा शोध करो, कौन से पार्ट में कमी रह गई थी, किस चीज ने आपको हतोत्साहित किया, किस चीज से आपके अंदर निराशा की भावना आई, उसे लो और एक एक पॉइंट बना के कॉपी पेन के अंदर लिखो। पाठ्यक्रम वही है जो अभी वाला था ना, वही संस्कृत शिक्षा विभाग वाला पाठ्यक्रम है। सीटों पे मत जाओ कि वहां इतनी सीट है या इतनी सीट थी, यहाँ इतनी सीट थी तो भी झंडे नहीं गाड़ पाए, वहां कम सीट है तो भी हम क्या उखाड़ लेंगे, हमें तो एक सीट चाहिए। तैयारी ऐसी करो कि चाहे लाखों सीट हो, चाहे हजार हो, चाहे एक हो, हमारा नंबर आना चाहिए। सौ बात की एक बात है। तो अपने उस पर शोध करने लग जाओ, जहां जहां माइनस पॉइंट रहा है उस माइनस पॉइंट पे फोकस करना चालू कर दो। मैं आपसे एक ही बात कहूंगी कि 250 तक का स्कोर यदि आप कर चुके हैं first Grade में, तो फिर उनको संस्कृत शिक्षा विभाग के first Grade पर फोकस कर देना चाहिए, उनको और कहीं नहीं जाना चाहिए, बहुत करीब है वो। लेकिन अगर 250 से डाउन जा रहे हैं जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट, तो फिर आपको जो second grade पे यदि आप शुरू से लगे तो वहां कीजिए और third Grade पे लगे तो आप वहां कीजिए, लेकिन अपने मनोबल को कमजोर मत कीजिए। मैं पहले भी उदाहरण मेरा ही दे चुकी हूँ, फिर कहूंगी इस वीडियो को अगर आप सुन रहे हैं, तीन तारीख को मैंने पेपर दिया, चार को आप ही की तरह मैंने विश्लेषण किया, पाँच से फिर से मैं संस्कृत शिक्षा विभाग वाली first Grade में लग चुकी थी, जो कि अगस्त में होनी थी। और जिसमें मेरा सिलेक्शन हुआ है ना, तीन जनवरी में मुझे नहीं पता था। आप ही की तरह मुझे भी यही लगा कि पता नहीं मेरा क्या होगा। किसी अभ्यर्थी को नहीं पता होता है कि उसका सिलेक्शन होगा। कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता है, ठीक है ना? तो किसी को नहीं पता होता है। और अगली तैयारी में लग चुकी थी। और ईमानदारी से कहूँगी, जीके के जितने नोट्स बनाए, हिंदी में जितने शोध किए, जो जो मेरी कमियाँ थी उनको पकड़ कर उन पर काम करना चालू किया, इतनी शिद्दत से चालू किया कि मैं तीन जनवरी वाले पेपर को एक तरीके से बिल्कुल भूल गई। मुझे लगा कि होगा तो होगा, नहीं होगा तो नहीं होगा। यूट्यूब हमेशा चेक किया करती थी। कट ऑफ़ मैं भी चेक किया करती थी, ऐसी बात नहीं नहीं किया करती थी। मन में मेरे भी जिज्ञासाएँ रहती थी बहुत सारी, लेकिन फिर भी मैं इतना अपने कर्म में लग गई कि अगस्त में मैंने वो पेपर भी दिया, है ना। अब उससे पहले मेरा रिज़ल्ट आ चुका था। देखिए, जून में मेरा रिज़ल्ट आ गया, मैं पास हो गई, लेकिन फिर भी मैं अगस्त में उस पेपर को देने गई, क्योंकि वो डबल सेलेक्टेड थी। तो उसमें ये डाउट था, क्या पता फ़र्स्ट में शॉर्ट लिस्टेड होंगे, नहीं होंगे। लेकिन बिहारी जी की इतनी कृपा रही कि ईश्वर ने जो हाथ पकड़ा तो जब डबल में किया तो उसने फ़र्स्ट में भी जा कर दिया। लेकिन आपको बस एक बात का ध्यान रखना है, हमें फल तभी मिलता है जब हम कर्मरत रहते हैं, जब हम कर्म विहीन हो जाते हैं ना तो फिर फल की जो भगवान की देने की जो गति है ना, वो धीरे पड़ जाती है। तो आपके जितने भी नंबर आए हो, जो भी आपका स्कोर रहा हो, अभी आप बिल्कुल लोड ना ले। अभी ये जानने की कोशिश करने से, ये जानने की कोशिश ना करें कि उनकी, उन्होंने ये कट ऑफ़ बताई है, उन्होंने ये कट ऑफ़ बताई है, मेरा नंबर कितना बन रहा है, ये क्या हो रहा है, दिन रात यहाँ जाने से बेटर अभी सामने लक्ष्य है। second grade है, third Grade है, वापस संस्कृत शिक्षा विभाग का first Grade है, इसीलिए तैयारी जम के चालू कर दो। पंद्रह को पेपर हो गया, सोलह खत्म, सत्रह को ये काम करना शुरू कर देते हैं, क्योंकि अब सत्रह से अब अगर नहीं करेंगे तो फिर और लेट होंगे, फिर और कमी रहेगी, फिर आप यही कहेंगे मैडम अगली वैकेंसी कब आएगी। अब जो मुझसे ये पूछते हैं कि मैम अगली वैकेंसी कब आएगी, तो अगली वैकेंसी तब आएगी जब आपकी तैयारी पूरी हो जाएगी और जब आप ये कह सको खुद से कि हाँ एक सीट मेरी है, वैकेंसी कभी भी आओ, तो क्या आपकी तैयारी हो गई अगली वैकेंसी में? क्या अगली वैकेंसी में एक सीट आपकी फिक्स हो गई? क्या आप तैयार हैं उसके लिए? अगर नहीं है तो फिर आप अभी से समझ जाइए, वैकेंसियाँ तो आती रहती है और जाती रहती है। क्या हम वैकेंसी के लायक बन चुके हैं? ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है। तो अभी के लिए मैं यही कहूँगी कि आगे जो आपके सामने लक्ष्य है उस पर फोकस कीजिए, बजाय इनके। और मैंने बाकी सब चीज़ें आपको लाइव में भी बता दी थी। second grade पे भी हम काम करेंगे, third Grade पे भी काम करेंगे। फिलहाल first Grade में जिसके 250 प्लस है वो संस्कृत शिक्षा विभाग में लग जाइए। नेक्स्ट वीडियो में second grade और third Grade की एक स्ट्रेटेजी के साथ मिलूंगी। हरे कृष्णा, राधे राधे।